अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video. This video is about overseas district one block J और इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि ब्लॉक जे में इस वक्त development का स्टेटस क्या है। ब्लॉक जे के हवाले से एक इंपॉर्टेंट बात यह कि ब्लॉक जे के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे, सामने वाली साइड पे ब्लॉक बी है। ब्लॉक बी चूँकि पहले ही डेवलप हो चुका था और इस ब्लॉक के अलावा अब ब्लॉक जे जो है वो भी फुली डेवलप होने के बाद फुली पोजेशनेबल हो गया है। तो जिन इंडिविजुअल्स के plots block J overseas district one में हैं वो अपने प्लॉट्स का पोजेशन अप्लाई करके अपने घर की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। ब्लॉक बी और ब्लॉक जे में जो एक चीज़ सिमिलर है और कॉमन है वो ये है कि दोनों ब्लॉक्स में सिर्फ कनाल के और ब्लॉक जे में एक स्ट्रीट है जिस पे दो कनाल के प्लॉट्स हैं। इसके अलावा ब्लॉक जी में किसी जे जे में और ब्लॉक बी में किसी और कैटेगरी के प्लॉट्स नहीं हैं। ब्लॉक जे की अगर हम बात करें ओवरऑल स्ट्रीट्स के लेआउट प्लान की, तो मैं सबसे पहले आपको मैप एक्सप्लेन करता हूँ कि ब्लॉक जे में स्ट्रीट्स कितनी हैं, लेन्स कितनी हैं और उनके development का स्टेटस आज की डेट में अगर आप साइट विजिट करते हैं इटसेल्फ और आपको वीडियो की मदद से भी काफ़ी हद तक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि ब्लॉक जे में इस वक्त development का स्टेटस क्या है। इस वक्त हम स्क्रीन पे overseas district one block J और ब्लॉक बी का मैप देख सकते हैं और दोनों ब्लॉक्स में जो एक चीज़ कॉमन मैंने पहले बात की है वो है कनाल के प्लॉट्स और इस ब्लॉक में जे ब्लॉक में दो कनाल के प्लॉट्स भी हैं। अगर हम कनाल के प्लॉट्स की डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन बनती है पचास बाई नब्बे और दो कनाल के प्लॉट्स की डायमेंशन की बात की जाए तो seventy five into one twenty और अगर यार्ड्स में बात की जाए तो फाइव हंड्रेड स्क्वायर यार्ड का प्लॉट है कनाल का और हज़ार स्क्वायर यार्ड्स का प्लॉट है दो कनाल का। इन दोनों प्लॉट इन दोनों कैटेगरीज के प्लॉट के अलावा रेजिडेंशियल प्लॉट्स के अलावा छः मरला और आठ मरला कमर्शियल भी हैं। जो आठ मरला कमर्शियल है मेन रोड फेसिंग है जिसकी विड्थ है वन फिफ्टी टू फीट और जो छः मरला कमर्शियल है वो भी मेन रोड फेसिंग है जिसकी विड्थ है वन ज़ीरो सेवन फीट। इन दोनों प्लॉट्स की डायमेंशन की बात की जाए तो जो आठ मरला प्लॉट है वो चालीस बाय पैंतालीस का है और छः मरला प्लॉट मोस्ट प्रोबेबली तीस बाय पैंतालीस का प्लॉट होगा, लेकिन इसकी डायमेंशन अभी जो छः मरला का प्लॉट है इनकी डायमेंशन अभी उस तरह से श्योर नहीं है। बाकी रही बात कि जे ब्लॉक में कितने प्लॉट डेवलप हैं कितने नॉन डेवलप हैं, जहाँ तक बात है जी प्लॉट्स के डेवलप होने की, तो ब्लॉक जे में जितने प्लॉट्स इन स्ट्रीट पे फॉल करते हैं या इन लेन्स में फॉल करते हैं, चार लेन्स और चार स्ट्रीट्स हैं और एक मेन रोड है इब्ने सीना रोड। ये वाले जितने प्लॉट्स हैं street number lane number one, lane two, lane three, lane four, तमाम के तमाम प्लॉट्स डेवलप हैं, पोजेशनेबल हैं, इनमें कोई प्लॉट ऐसा नहीं है जो नॉन डेवलप हो। जो ये वाले कमर्शियल एवेन्यू के साथ प्लॉट हैं, जो प्लॉट नंबर अगर मेन रोड के साथ बात की जाए plot number one, two, three, four, five and maybe partial plot number six, इन जो प्लॉट्स के अगर स्टेटस की बात की जाए ऑन ग्राउंड की, तो ये वाले प्लॉट्स मेरे ख्याल से अभी आपको नीचे ग्रीन पैचेस नज़र आ रहे होंगे, तो ग्रीन पैचेस इंडिकेट that कि यहाँ पे अभी तक जो लैंड या अर्थ वर्क है वो नहीं हुआ। ये सैटेलाइट की इमेजेस थोड़ी पुरानी है, मैं मैप की मदद से टैली कर रहा हूँ, मैंने एक्चुअल साइट की वीडियो इतनी डिटेल वीडियो बनाई नहीं, जे ब्लॉक की मैंने शॉर्ट से वीडियो बनाई थी। नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूँगा इंशाल्लाह कि इसको मैं पूरा डिटेल से कवर कर सकूँ, but for the time being जो according to Google Earth map या सैटेलाइट आप जो प्लॉट टैली कर सकते हैं, ये जो छः प्लॉट्स हैं ये अभी डेवलप्ड और पोजेशनेबल नहीं है। बाकी जितने प्लॉट्स हैं ब्लॉक जे में वो तमाम के तमाम प्लॉट्स डेवलप और पोजेशनेबल हैं। अभी इसकी आपको रियल टाइम फुटेज दिखाता हूँ, इससे आपको काफ़ी हद तक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि ब्लॉक जे में इस वक्त development का स्टेटस क्या है। Again back to real time footage, इस वक्त अपनी स्क्रीन पे street number one, two, three and partially street four की फुटेज देख सकते हैं और इन स्ट्रीट पे जो स्ट्रीट लाइट्स भी हैं इनफैक्ट और कुछ स्ट्रीट्स पे इनफैक्ट जो कारपेटिंग के अलावा जो साइड पे फुटपाथ का काम होता है उस पर भी काफ़ी ज़्यादा हद तक काम मुकम्मल हो गया है। ओवरऑल development को मैंने जैसे आपको मैप से एक्सप्लेन किया कि जे ब्लॉक में कह लें कि नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट प्लॉट्स हैं जो डेवलप हो चुके हैं और बाकी फाइव परसेंट जो प्लॉट्स हैं मे बी वो भी जब इनका पोजेशन हैंड ओवर हो तो सिर्फ एक स्ट्रीट है तो स्ट्रीट की जब कारपेटिंग हो तो ओवरऑल वो स्ट्रीट भी बीच में कवर हो जाए। पर फॉर द टाइम बीइंग जो मैप की मदद से मैं एक्सप्लेन कर पाता हूँ चीज़ें वो मैंने आपको ट्राई किया एक्सप्लेन करने की। जे ब्लॉक में डेवलप और पोजेशन होने के अलावा जे ब्लॉक एक वाहिद ब्लॉक है जिसमें दो कनाल के प्लॉट्स हैं जो डेवलप हुए हैं। जिन इंडिविजुअल्स के, क्योंकि मैं बहुत सारे इंडिविजुअल को जानता हूँ जिनके प्लॉट्स हैं दो कनाल के ब्लॉक जे में, तो उन इंडिविजुअल्स के प्लॉट का पोजेशन रेडी है, वो जब चाहें सोसाइटी में अपने प्लॉट का पोजेशन अप्लाई करके इन पे अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइम मैं ट्राई करूँगा कि इसके साथ एडजेसेंट ब्लॉक है ब्लॉक के, और के ब्लॉक में भी जिस तरह ए ब्लॉक में दस मरला के प्लॉट्स हैं और कुछ कॉर्नर प्लॉट्स बारह मरला के हैं, तो के ब्लॉक के प्लॉट्स को भी इसी तरह कवर कर सकूं कि हाँ के ब्लॉक में कौन से प्लॉट हैं जो डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं। जैसे मैंने आपको मैप की मदद से एक्सप्लेन किया था कि बहुत सारे प्लॉट्स जे ब्लॉक में ऐसे हैं जिनके भी कटिंग का काम रहता है, तो उनको आप कुछ बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में देख सकते हैं। बाकी जो प्लॉट्स हैं जे ब्लॉक में जितने प्लॉट्स हैं उनमें तमाम development का ओवरऑल जितने लवाजमात होते हैं कंस्ट्रक्शन के, जो बेसिक अर्थ वर्क, उसके बाद स्ट्रीट्स का बनना, स्ट्रीट्स के बाद उसके बाद उनके फुटपाथ्स और बाकी जो लेआउट प्लान होता है, उसके बाद उसके अंडरग्राउंड जितना वाटर, गैस, सीवरेज, पानी, बिजली, ऑप्टिकल फाइबर जितनी चीज़ें होती हैं वो, और उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि इस ब्लॉक की ओवरऑल ग्रीनरी, जिस तरह ब्लॉक के अंदर ओवरऑल हॉर्टिकल्चर का काम होता है, उस ब्लॉक उस काम को छोड़ के बाकी तमाम चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। So this was it from today. अगर आपको स्मार्ट सिटी बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर दर्ज है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, प्लस व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा नंबर है plus nine two three four five double nine double nine double eight one. और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। और अगर आप स्मार्ट सिटी के हवाले से मज़ीद वीडियोज़ इसी तरह की देखना चाहते हो तो मुझे किसी और जिस ब्लॉग के वीडियो देखना चाहते हो कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं, मैं ट्राई करूंगा आने वाले दिनों में उनकी वीडियोस भी बना सकूं। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।